आखिर क्या हुआ जब मैया यसोदा ने देखा स्रीक्रिष्न की रास लीला स्वागते दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में हम इसी विशे पर चर्चा करेंगे वीडियो को सुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले तो चलिए सुरू करते हैं एक बार की बात हैं जब स्रीक्रिष्न वरिंदावन के कोट वन में गईयों को चरा रहे थे उस वक्त स्रीक्रिष्न को बुलाने के लिए मैया यसोदा गई और जंगल से आने के कारण मैया यसोदा को काफी पसीना आ रहा था उस वक्त स्रीक्रिष्न ने मैया यसोदा से कहा मैया आप नहा क्यों नहीं लेती हो इस कुंड में और उस वक्त उहां पर इस्थित एक कुंड में मैया यसोदा ने स्थान किया जो कुंड आज भी सितल कुंड के नाम से जाना जाता है उसके बाद मैया यसोदा ने स्री कृष्ण से रास लिला देखने की इच्छा जाहिर की उस वक्त स्रीक्रिष्न ने मैया की ये इच्छा पूर्ण करते हुए स्रीक्रिष्न रास लिला मैया यसोदा को दिखाते है लेकिन उस वक्त मैया यसोदा दूर से खड़ी होकर देख रही थी और मैया यसोदा को खड़ी होकर रास लीला देखते हुए कोई भी गोपी नहीं देख पाई बस स्रीकृष्ण को पता था कि मैया यसोदा रास लीला देख रही है दोस्तो स्रीकृष्ण से जुड़े ऐसे सुन्दर लीला और कथाओं के विशे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जरूर लिखें रादे रादे